प्रज्जर परतिहार जांग गुजर परतिहार शाषक पारत दे वर्तमान केड़े दो राज्यां विच राज्य करदेशन अंसर है राज्यस्तान अते गुजरात सबतो पहला आपा एना दी थोड़ी लोकेशन वेक लिनिया जे मन लो एसाड़ी पारत दा किया मेरत है ठीक है असी एना विच एना दी लोकेशन वेक खांगी जेड़ा गुजरात ते राजस्तान दा जेड़ा पोर्शन है वो थे जेड़े गुजर सिगे और राज करदे सिगे एक गुजर जेड़े हैंने वो एक राजगुत राज्य सिगे ते जेड़े बंगाल, बिहार अते चार गंड़ दा जेड़ा इलाका सी ओथे पाल वन्ष राज करदा सिगा ते जेड़ा महाराष्ट्र दा इलाका है ओथे राष्ट्र कूट जेड़े राज्य सिगे राज करदे सिगे ते जेड़ा तामिल नाडू दा पोर्शन है गए उस विच जेड़े पल्लव वन्षी गे ओ परफूलितो या सीगा अते एथे एना दी राजदानी कांची पुरमवी सी होना पां कुछ गोषण ने हां गुजल परफिहार वन्षदा सब्थो शक्ति चाली शाषक कोण सी अंसर है मिहीर पूज सत्वस्तों पंजा या इसी विच किस ने बंगाल अते बिहार विच पाल वन्षदी स्थापना केती अंसर है गोपाल ने नेक्स्ट कुश्चन पाल वंच दा सबतो शक्ति शाजली शाषक कोण सी अंसर है गए तरंपा नेक्स्ट सत्सो ब्याणी इसी विच वर्तमान महाराश्टर विच किस ने राश्टर कूट वंच दी स्थापना किती अंसर है दन्ती गुरग ने नेक्स्ट पाल वंच दे शाषका ने वर्तमान पार्त दे केडे खेतरां ते राजगिता पाल वंच ने बंगाल विहार ते चार खंड नेक्स्ट राश्टर कूट वंच दी स्थापना किस ने किती अंसर है दन्ती गुरग ने नेक्स्ट कोश्टन है प्रिथ्वी राज चुहान ने किस शाषक नू 1191 इसवी विच त्रायन दी पहली लडाई विच हराया अंसर है महम्मद गोरी नू त्रायन दी यां दो लडाईयां होयां सान 1191 इसप पहली अते 1192 इसवी जडे दूजी लडाई होयां सी और स्वीच पृत्वी राज चुहान जडे सी और हारे सान नेक्स्ट चुहान वंच दा सकति शली शासक कोण सी अंसर है पृत्वी राज चुहान पल्लव पांडिय आते चोल राजे पारत दे केडे पाग विच राज कर देशन अंसर है धक्नी पारत विच पल्लव वंच दे दो परमुक शाषकां दे ना दसो अंसर है महंदर वर्मन पहला आते नर्सिंग वर्मन पहला नेक्स्ट पांडिय शाषकां दे राज दानी दान ना दसो अंसर है मदुराई जां मदुराग जीडी मदुराई है ओँ हुन किते स्थित है ता मिलना डूविच अथ केडे नदी दे किनारे ओह जी वेगई नदी दे किनारे नेख्ष्ट मार्को पोलो ने केडे राज दी यातरा किती अंसर है पांड्या राज चोल राज दा पहला महान शाशक कोण सी? अंसर है विजेल्य केडे चोल शाशक नू गंगई कोड़ा अते चोलला पुरम दी उपादी दिती गई अंसर है रजिंदर चोल नू किस विद्वान ने रमाइंड दा तामिल पाशा विच अनुगाद किता अंसर है कमबन विद्वान ने पार्ती इतिहास विच किस का नू दिल्ली सल्तनत दा काल किहा जन्दा है अंसर है 1206 इस्वी तो लेके 1526 इस्वी तक 126 इस्वी विच गुलावन वन्ष दे शाषक कुत्तुबदिन एबक ने दिल्ली सल्तनत दी नीरकी अते मुगल समराट बाबर ने पाणि पत दी जेडी पहली लड़ाईसी 1526 इस्वी इस्वी तो जितके दिल्ली सल्तनत दा खातमा कर दित्ता नेक्स्ट है दाश वन्ष दासंस्तापक जां गुलावन वन्ष दासंस्तापक कौन सी अंसर है कुत्तुबदिन एबक नेक्स्ट कुत्तुब मिनार दी उसारी किसने शुरू करवाई अंसर है कुत्तुबदिन एबक कुत्तुबदिन एबक जेड़े की 1206 इसी विच गदीते बैठे सी अते 1210 इसी विच एना दी मोत होगी सी ए चोगान खेड रही सी जिन्नू की होन पोलो केंदे हन अते चोगान खेड दे समें एना दी मोत कोडेतों डिग के हो गई कुत्तुबदिन एबक दास कौन सी अंसर है इल्थुत्मिष जिमे की वेको पहला जड़े कुत्तबदिन एबक सी ओ मोहमद गोरी दे गुलाम सी अते जड़ा इल्थुत्मिषी का ओ हो कुत्तुबदिन एबक दा गुलाम सी इल्थूत्मिष्दी पुत्री दा नाधसो अंसर है रजिय सुल्तान खिल्जी वन्स दा संस्तापक कोण सी अंसर है जलालुदीन खिल्जी ग्यासु दिन बल्बन ने मंगोल ना विरोध केडी निती अपनाई अंसर है लहु अते लोई दी मंगोल कोण सन एक कभिल्ले दे लोग सीगे जेड़े की जिना दा मुक्त दा किसी लुट मार करना ए लुट मार करके अपने वापिस अपने करानू पा जान दे सीगे ते एनना नुही रोकण ने बल्बन ने लहु अते लोई दी निती अपनाई नेक्स्ट जिनने विच तुसी चंगेज घादा ना सूनिया होएगा नेक्स्ट मुगल समराज दा पेला शाशक कोण सी अंसर है बाबबर बाबबर ने 1526 इसी विच पाणी पदी पहली लड़ाई जेत के मुगल समराज दी नी रखी नेक्स्ट बाबबर दा पुतर कोण सी बाबबर दा पुतर सी हुमायू अते अगों हुमायू दा पुतर कोण सी गा अकबर अकबर दा पुतर जहांगीर जिसनु सलीम विकेंड यान अते जहांगीर दा पुतर सहांजा अते सहाजा दा पुतर सीगा ओरंग जेव ओरंग जेव मुगल सामराज दा जड़ा अंतिम शक्तिशाली राजा सीगा बाबर ने 1517 वीच कानवादी लड़ाय वीच किसनू हराया अंसर है राणा संगनू जड़े की मिवार्दे परतापी राजासन सहाजाने कदों तों कदों तक राजगिता अंसर 1628 वी तों 1627 वी तक मुगल काल वीच प्राद दे मुखी नू की खिया जान्दा सी अंसर सुब्वेदा अगला मुगल समराज आकरी परशिद शाषक कोण सी अंसर ओरंग जेव शिरी गुरु तेग बहादर जी नू ओरंग जेव द्वारा कदों शहीद किता गया अंसर 11 नुवंबर 1635 वी नू किते शिवाजी दी मोत कदों होई अंसर है 1688 वीच शिवाजी मराठा वंश दे संस्ता पकसी पार्त वीच सूरज मंदर किते है अंसर कोनारक या कोनारक वीच जेड़की उडिसा वीच है उत्री पारदे मंदर निर्मान लेई केडी शेली दी वर्तो किती गई सी अंसर नागरा शेली दी अगला दखनी पारदे मंदर निर्मान लेई केडी शेली दी वर्तो किती गई सी अंसर है द्राविट शेली दी नेक्स्ट राज राजेश्वर मंदर किस ने बनवाया अंसर चोल शाशक राज राजाने नेक्स्ट टाई दिन का जोपड़ा किते स्तित है अंसर अजमेर अजमेर किते है जी राज्यस्तान विच अथे अंदा निर्मान की ने करवाया सी कुत्तुब दिन एबकने नेक्स्ट चार मिनार किस जगाते स्तित है अंसर है हेदराबाद हेदराबाद कि थे जी तेलंगाना राज विच अते जेडा एक केड़ी नर्दी दे किनारे वस्या होया है मुसी नर्दी दे किनारे नेक्स्ट पवन निर्मातामादा से जगाता किस मुगल बादशानू किहा जन्दा है अंसर है सहाँ जानू क्योंकि एना ने बहुत सारे पवनादा निर्मान करवाया जिमे कि दिल्ली दा लालकिला दिल्ली विच जम्मा मस्जिद आगरेदी मुती मस्जिद ताज महल शीष म नेक्स्ट लालकिला सहाँ जान द्वारा कदो बनवाया गया अंसर 1689 सीविच नेक्स्ट अलावदिन खिल्जी द्वारा केडी परसिद इमार्त बनाई गई अंसर अलाई दर्वाज्जा अलावदिन खिल्जी जेडे की जलालू दिन खिल्जी दे दमास सन सिंदु काटी लोकां दे राजदानी नगर केडे सन अंसर हडपा आते महों जोदलो दिल्ली सर्तनत दे राजकाल समे केडे नगरां दा राजदानी नगरां वज्जों विकास होया अंसर लहोर अते दिल्ली लहोर नू खुत्तो भी न एबक ने अपनी राजधानी बनवाया अते दिल्ली नू इल्थूत्मिश ने अपनी राजधानी बनाया Next, मुगल का समय केडे नगर मुगलाँ दे राजधानी नगर सन अंसर है दिल्ली आगरा अते फतेपुर्शिक्री Next, कोई दो बंदरगा नगरा दे नालिको अंसर है गोवा, कोचीन, सूरत कोचीन किते है केरल विच अते सूरत गुजरात विच Next, मदकाल युक विच पारत दे वपारियां ते कारिगरा दे संग नू की केंदे सन अंसर गिल्लड Next, लहोर किन्ने तो किन्ने समय तक पंजाब राज दी राजदानी रहा अंसर है अठारा सो उननजाई स्वितों, उननी सो संतारी स्वित तक जदो पंजाब राज नू अंग्रेज्या ने अंग्रेजी राज विच मलाया अते जदों पार्त अजाद होया जड़ा इन्या दे विचकारा जो टाइम पीरिट सीगा ओ जड़ा लहोर सी पंजाब राज दी राजदानी रहा Next, अकाल तकत साहिब दी उसारी केडे गुरु जी ने करवाई अंसर है सिखाँ दे छेमे गुरु, शिरी गुरु, हर गोबिन्द जी ने Next, मदकारीन का दे कोई वपारक नगरा दे ना लिको अंसर दिल्ली आगरा आते सूरत Next, कुरु रामदास जी ने रामदास पुरा विच केडे दोसरो रहां दी खुदाई करवाई Next, सूरत उते 1512 एसी विच किसने कब जाकिता अंसर है पुर्तगालियां ने अगला, मदकारीन काल दोरान समाज केडियां चार जाता विच वंडिया होया सी अंसर, ब्रामण कशत्री वैशते शुद्ध Next, दुर्गावती ने केडे मुगल शाशक दी इन मन्यन्तों इनकार कर दता सी अंसर, अकबर Next, अजोके बिहार, चार कंड दे इलाके विच बारवी सदी विच किस वंश दा उथान होया अंसर है चेर, चेर वंश दा उथान होया Next, सतीपर्था तो की पाव है अंसर, पती दी मोत तों बाद उस दी पत्ने नूं जियोन्या ही पती दी चिता नाल अक विच सडन नूं सतीपर्था केहा जन्दा है इस दा अंत जड़ा सी 1829 विच लाडवीलियों मेंटिंग ने राजारा मोहराय दे सयोगनार किता Next, अहूं वंच दा पहला शाषक कोण सी? अंसर है सुफाक का Next, गोड कबिलियां दी ज़्यादा गिंटी केड़े पाविच है? अंसर है मदपार्त विच Next, गोड कबिले दी मशूर इस तरी शाषक दा नादसो? अंसर राणी दुर्गावती Next, केड़े काल है अठारा सो इसवी तो बारा सो इसवी तक दे काल दुरान Next, अहूं कबिले दे लोग तेर्मी सदी विच केड़े देश तों असामाई? अंसर है चीन तों अगला, पगती लहर देश संता ने किस बुराई नू समाज विच्चो खतम करन लई? बहुत सारे कदम चुके अंसर है जात्ती पर्था नू खतम करन लई अगला, उत्री पार्थ विच केड़े दों मत बहुत लोग प्रिये सन अंसर शैव मत अते वैश्नम मत अधवेत तो की पाव है? अंसर है अधवेत तो पाव है पर मातमा ते आत्मा विच कोई अंतर नहीं अंसर इसलाम तरम दे मोड़ी कोण सन अते एनादा जनम कदू होया? अंसर इसलाम तरम दे मोड़ी हजरत महम्मद सन अते एनादा जनम 527 विच मक्के विच होया नेक्स्ट अकबर बार्षा ने फत्या पुर्षिकरी विच की बनवाया अंसर है इबादत काना अते अकबर ने फत्या पुर्षिकरी विच ही बुलांद दर्वाजेदा निर्मान करवाया नेक्स्ट अकबर ने सारे तरमा दे मूडले सिदा तानू इक ठाका के किस तरम दी नीरकी अंसर है इक नमे तरम दी दीने इलाही इसनू मन्यन वाला जड़ा पहला हिंदू सी ओ बिर्बल सी नेक्स्ट सिक्का दे पहले गुरू कोण सी अंसर है शिरी गुरू नानक देव जी एना दा जनम 15 अपरे 149 इसी विच होया नेक्स्ट है पंज प्यारियां दी चोंड किस गुरू ने अरंब किती अंसर शिरी गुरू गोबिंद सिंग जी ने नेक्स्ट संत रवीदास जी दा जनम किती होया अंसर है बनारस विच नेक्स्ट सूफी संता विच सब तो परसेद संत दा ना दसो अंसर हजरत खवाजा मुईनुदीन चिस्ती नेक्स्ट पार्त विच तुर्कां दवारा केड़ी पाशा शरू किती गई अंसर है फारसी पाशा नेक्स्ट किस काल नू फारसी पाशा दा सुनेरी युग किया जन्दा है अंसर है मुगल काल नू अगला किस बादशाने रमायन ते महापारत दा संस्कृत पाशा तों फार्सी पाशा विच अनुवाद करवाया अंसर है अकबर बादशानी नेक्स्ट बाबबर दी परसिद आत्मकता दा नादसो बाबबर नामा जान तुझे के बाबरी नेक्स्ट मुगल काल विच शिरी गुरु अर्जन देव जी ने राग गर्मियां देनुसार किस दी रचना कित्ती अंसर है आदी गरंत सहिब जी दी कदों 1644 विच नेक्स्ट शिरी गुरु नान्यक देव जी दुआरा रचियां गईयां महत्त पुर्ण बाणियां दे नादसो अंसर है जप्पु जी साहिब आसा दिवार शिद गोस्टी अते बाब बरवाणी नेक्स्ट चंडी दिवार किस गुरु दी रचना है शिरी गुरु गोविन सिंग जी दी नेक्स्ट हीर ना दी परसिद पंजाब बी किसे दी रचना किसने कित्ती अंसर है जी वारिश शाने नेक्स्ट है मन्जीर पर था किस गुरू सहिव द्वारा शुरू किते गई अंसर शिरी गुरू अमर्दास जी द्वारा नेक्स्ट अठार्वी सदी विच मुगला तो सुतंतर होन वाला पहला राज केड़ा सी अंसर है बंगाल अगला बहादर शा पेले ने दिल्ली सल्तनते किन्ना समा राज किता अंसर छे सार अगला जहांदार दी मोतों बाद दिल्ली सल्तनते किसने राज किता अंसर फरुक्षियर दिल्ली सल्तनते स्तारा सो उन्नी सिवितों स्तारा सो अड्तारी सिवित तक किसने राज किता अंसर मुहमदा शा ने मोगल सम्राज दा आखरी शाशक कोण सी अंसर है बहादुर्शा जफर अलवर्दी खान तोंबाद स्तारा सोच पंजाए स्वी विच बंगाल दा शाशक कोण बन्या अंसर सिराजुदूला निजाम उल्मुलक दा अरंबकना की सी अंसर है चीन की चील खान चीन किलीच खान हैदर अली दे पुत्तर दा की ना सी अंसर है टिपू सुल्तान अंसर है 1799 विच अगला मराठ्यां दा पेला पेशवा कोण बन्या अंसर बलाजी विशवना अगला लोकतंतर दा अरंब केड़े शहर विच होया अंसर है युनान देशहर एथेंस विच होन एथेंस जेड़ा है गये ओ गरीक देश दी राजदनी है कि बलाज़ा इस जेड़ा है